नमस्कार, मैं हूं rahularya और इस वक्त की बड़ी अपडेट haryanakipolitics को लेकर यह है कि Congress की नेता kiranchaudhry, सूत्रों के हवाले से खबर यह आ रही है कि Congress की नेता kiranchaudhry कल भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर सकती है। जिस तरीके से kiranchaudhry लगातार मोर्चा खोले हुए थी, Congress में गुटबाजी को लेकर भूपेंद्र सिंह hooda पर आरोप लगा रही थी और जिस तरह से जो srutichaudhry है, जो उनकी बेटी है, उनकी टिकट जो भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा है उनकी टिकट कटी और राव दान सिंह को टिकट दी गई, तो उसके खिलाफ लगातार kiranchaudhry लगातार बयानबाजी कर रही थी, लगातार गुटबाजी की बातें कर रही थी और लगातार जो Congress के नेता हैं उन पर आरोप लगा रही थी अनदेखी के। उन्होंने आरोप यहां तक भी जो राव दान सिंह है जिन्होंने Congress की टिकट पर भिवानी महेंद्रगढ़ लोकसभा से चुनाव लड़ा, उन पर भी उन्होंने आरोप लगाए कि वो फोन तक नहीं उठाते हैं और वो कहीं ना कहीं हमें सूचनाएं नहीं देते हैं, हमें बताते नहीं है कहां जाना है और कहां नहीं जाना है। और जिस तरीके से kiranchaudhry ने भरे मंच पर राहुल गांधी से राव दान सिंह की शिकायत की और राहुल गांधी ने भी इशारों में कुछ समझाने की कोशिश की, एकजुटता की कोशिश की, मगर लगता है कि तमाम जो कोशिशें हैं वो विफल रही और जो kiranchaudhry को लेकर के लगातार लगभग एक साल से जो चर्चाएं चल रही थी कि वो भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करेंगी, भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करेंगी, लगता है कि अब उन चर्चाओं पर विराम लगने का वक्त आ गया है। सूत्र ये बताते हैं कि जो kiranchaudhry हैं उनकी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi से बातचीत कराई गई है और बातचीत कराने के बाद ही सब कुछ तय हुआ है और कल कहीं ना कहीं दोनों मां बेटी srutichaudhry और kiranchaudhry कल भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर सकती हैं। अब जिस तरीके से हरियाणा प्रदेश के अंदर राज्यसभा की एक सीट खाली हुई है, दीपेंद्र सिंह hooda जो रोहतक से वो सांसद बन गए हैं लोकसभा के और वो राज्यसभा के सांसद थे, उन्होंने अपनी राज्यसभा की सीट से इस्तीफा दिया और इस्तीफा देने के बाद हरियाणा के अंदर राज्यसभा की सीट खाली हो गई है। तो कहीं ना कहीं जो kiranchaudhry हैं, kiranchaudhry कयास ये लगाए जा रहे हैं कि kiranchaudhry के लिए जो राज्यसभा की सीट है वो srutichaudhry के लिए राज्यसभा की सीट भारतीय जनता पार्टी उनको राज्यसभा भेज सकती है, उनके लिए सीट कहीं ना कहीं वो रखी जा सकती है और इसी वजह से kiranchaudhry वो भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर रही है। और दूसरी जो वजह मानी जा रही है वो मानी जा रही है कि उनको जो आगामी विधानसभा क्षेत्र, जो आगामी विधानसभा चुनाव है उनके अंदर अच्छा खासा प्रतिनिधित्व देने का भरोसा भी kiranchaudhry को भारतीय जनता पार्टी की ओर से, उनके नेताओं की ओर से दिया गया है। और जिस तरीके से सूत्रों के हवाले से खबर है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi से kiranchaudhry की बात कराई गई है, तो कहीं ना कहीं ये लगभग लगभग तय माना जा रहा है कि कल वो भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर सकती हैं। जिस तरीके से थोड़ा सा फ्लैशबैक में और चलेंगे तो जो स्टोरी है वो समझ में आने लगेगी कि जिस तरीके से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चुनाव के दौरान जो chaudhrybansilal हैं उनका नाम लिया और उनकी प्रशंसा की, तो कहीं ना कहीं अटकलें उसी वक्त लगनी शुरू हो गई थी कि kiranchaudhry जो हैं वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर सकती हैं। ये इस वक्त की बड़ी अपडेट है और कल कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि kiranchaudhry भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर सकती हैं और लगातार kiranchaudhry वो Congress के अंदर गुटबाजी को लेकर अपना, अपने बयान देती रही हैं, अपना पक्ष रखती रही हैं और उन्होंने हालिया बयान दिया है, हालिया उनका जो इंटरव्यू मीडिया के सामने उन्होंने अपनी बात रखी है, तो उन्होंने साफ तौर से ये कहा कि Congress का प्रदेश के अंदर कोई भविष्य नजर नहीं आता। उसी बयान से ये चर्चाएं शुरू हो गई थी कि बहुत जल्द कहीं ना कहीं जो kiranchaudhry हैं वो भारतीय जनता पार्टी या कोई और पार्टी ज्वाइन कर सकती है, माने Congress को छोड़ सकती है। और आज सूत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर मिल रही है कि कल भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन कर सकती हैं kiranchaudhry. देखने वाली बात यह होगी कि kiranchaudhry को अगर वो भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन करती हैं तो kiranchaudhry को राज्यसभा में, srutichaudhry को राज्यसभा में भेजा जाता है या फिर विधानसभा चुनाव के अंदर उनको कोई खास प्रतिनिधित्व दिया जा सकता है, या फिर जिस तरीके से कुलदीप बिश्नोई आज भारतीय जनता पार्टी के अंदर जाकर पछता रहे हैं, उसी तरीके से अगर kiranchaudhry चली जाती हैं तो वो भी भारतीय जनता पार्टी में जाकर पछताएंगी। आज के लिए बस इतना ही, फिर हाजिर होंगे बड़ी अपडेट के लिए, तब तक के लिए नमस्कार।